धामपुर क्षेत्र में रंजिशन कार से कुचलकर दो फौजियों के पिता की निर्मम हत्या करने का मामला आया सामने। घटना की सूचना पर कई थानों की पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। मृतक के परिजनों ने रोड पर शव रखकर लगाया जाम। जानकारी के अनुसार धामपुर क्षेत्र के गांव मटोरामान निवासी पुखराज सिंह उम्र करीब बासठ वर्ष पुत्र भोपाल सिंह अपने खेत पर काम कर रहे थे। बताया जाता है कि इस दौरान एक कार में सवार लोगों ने उनको खेत में से उठाकर कार के बोनट पर रखा तथा रंजिशन उनको कार से बेरहमी से कुचल दिया। मृतक के परिजनों का आरोप है कि मृतक की पुत्री के ससुराल वालों से उनका विवाद चल रहा है। विवाद के चलते मृतक के दामाद के भाई ने इस वारदात को अंजाम दिया है। मृतक के परिजनों सहित गांव के सैकड़ों लोगों ने शव को रोड पर रखकर कई घंटे तक जाम लगाया। घटना की सूचना पर अपर पुलिस अधीक्षक पूर्वी धर्म सिंह मार्छाल, पुलिस क्षेत्राधिकारी धामपुर सर्वम सिंह, पुलिस क्षेत्राधिकारी अफजलगढ़ अर्चना सिंह, थाना प्रभारी निरीक्षक किशन अवतार सहित कई थानों की पुलिस मौके पर पहुंची। अपर पुलिस अधीक्षक पूर्वी धर्म सिंह मार्छाल ने मृतक के परिजनों से घटना के संबंध में जानकारी ली। कई घंटे बाद जाम खुलवाकर पंचायतनामे की कार्रवाई के बाद शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मोर्चरी भेज दिया है। वहीं मृतक की बेटी ने 24 घंटे के अंदर आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की है और अगर गिरफ्तारी नहीं होती है तो बड़ा कदम उठाने की चेतावनी दी है। बताया जाता है कि मृतक पुखराज सिंह के दो बेटे और एक बेटी है। मृतक पुखराज सिंह के दोनों बेटे सीआरपीएफ के जवान हैं। अपर पुलिस अधीक्षक पूर्वी धर्म सिंह मार्छाल का कहना है कि घटना दुखद है। घटना की तहरीर प्राप्त हो गई है। अग्रिम वैधानिक कार्यवाही की जा रही है। धामपुर से साकिब शेख की रिपोर्ट।
आपका?
मर्डर करके गए हैं अंजलि चौहान।
अच्छा ये जो शव रख रखा है क्या है पूरा मामला?
जी।
ये जो शव रख रखा है क्या है पूरा मामला? क्या दुर्घटना घटी है इसमें?
इन्हें घसीटते हुए लाए स्कूटर से थे ये स्कूटी थे अपनी। और वे आए तो गाड़ी में चार लोग थे वे फोर व्हीलर थे। पहले स्विमिंग पूल पे बैठे हुए। स्विमिंग पूल से पूछ प्रधान जी से पूछा कि हमें पुखराज सिंह के घर जाना है। वे बोले कि मैं उनके घर नहीं जा सकता। मेरे बाप का मर्डर कर दिया। जयदीप थे ऋषिपाल थे पिंटू थे और एक अज्ञात थे उनका।
कौन लोग थे?
चार लोग थे वे गाड़ी से पहले स्विमिंग पूल पर आए। स्विमिंग पूल पे उन्होंने कोल्ड ड्रिंक वगैरह पी वहाँ पे वे नहाए वाए। फिर उन्होंने उनसे पूछा प्रधान जी से जो गाँव के प्रधान जी है कि उनके घर जाना हमें। वे बोले मैं उनके घर नहीं जा सकता उनका कुछ काम होगा। तो फिर ये यहाँ दो घंटे से बैठे इंतजार देखते रहे कि कब जंगल जाएंगे ये। ये खाद डालने जा रहे थे और फिर इनका ना रास्ते में ही इनका बिल्कुल घसीटते हुए ले गई ये हालत कर दी इनकी। और जो पेशाब वाला है जगह ये भी काट दी बिल्कुल।
अच्छा गुप्तांग काट दिया।
बस और नहीं बोला जा रही हूँ मुझसे।
पूर्वी साहब आज ये घटना हुई है क्या कहना है?
घटना दुखद है। घटना की तहरीर प्राप्त हो गई है। एफआईआर दर्ज कर वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।